Hello everyone, this video is the continuation of how to make synopsis for IGNOU MA Psychology part 1. This is part 2 of the video. आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप वो देख लें, उसके आगे का कंटिन्यू मैंने इस वीडियो में किया हुआ है। ओके, और पिछले वीडियो में I forgot to tell one thing कि आप चाहे क्लिनिकल के हों चाहे काउंसलिंग के हों, तो दोनों का, चाहे ओबी के हों, सबका जो मेथड होता है जो मैंने बताया है वो सारा आप सेम कर सकते हो, चाहे आप किसी के भी किसी भी पेपर के हो। ओके, सो और लेकिन ये हो जाता है कि ओबी की जो पॉपुलेशन हो जाती है वो दूसरी हो जाती है, ठीक है, वो चिल्ड्रन या एडोलेसेंट इन लोगों पे स्टडी नहीं कर सकते, उनको वर्कर्स या ऐसे लोग लेने होंगे, ठीक है, जो ऑर्गेनाइजेशन सेक्टर से या इंडस्ट्रियल सेक्टर से रिलेटेड हो। बाकी क्लिनिकल और काउंसलिंग में भी आप एक जैसे सिमिलर टॉपिक्स ले सकते हो, ऐसा कोई डिफ्रेंशिएट करने की ज़रूरत नहीं है कि आप क्लिनिकल के हो तो आपको ये टॉपिक लेना है, ठीक है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, आप ये कर सकते हो कि अगर आप क्लिनिकल के हो तो आप ज़्यादातर ऐसे टॉपिक्स वेरिएबल सेलेक्ट कर सकते हो जो क्लिनिकली रिलेटेड हो, ओके, या अपनी पॉपुलेशन को आप किसी मेंटल मतलब मेंटली पेशेंट पे कर सकते हो, लाइक स्किज़ोफ्रेनिक्स पे आप कर सकते हो, ठीक है, या जिनको डिप्रेशन कभी उन्होंने फेस किया हो तो आप ऐसे लोगों को ले सकते हो। ओके, तो और बाकी काउंसलिंग तो रियल लाइफ सेटिंग में किसी को भी ले सकते हैं, that doesn't matter. और एक चीज़ मैंने पिछले वीडियो में भी मैं बोलना भूल गई थी that please pen and paper लेके बैठिए, सो क्योंकि यहाँ स्लाइड्स मैंने बहुत सारी चीज़ें नहीं लिखी हैं जो बता रही हूँ, तो आप उन्हें नोट डाउन कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। ये स्टेप सिक्स है, up to step five I have told in video one. अब स्टेप सिक्स से आपको करना है कि अब आपको इंट्रोडक्शन लिखने हैं। आपने अपना वेरिएबल सेलेक्ट कर लिया था, तो अब आपको जो भी वेरिएबल था, ठीक है, मान लीजिए हमने एग्जाम्पल लिया था सेल्फ कॉन्सेप्ट और एकेडमिक एंजाइटी, ठीक है, तो आप अब सेल्फ कॉन्सेप्ट को गूगल करिए और जो भी कुछ अच्छी वेबसाइट्स हैं साइकोलॉजी से related, very well mind, simply psychology, Britannica, तो आप इन वेबसाइट्स पे जाके कुछ अच्छा मटेरियल वहाँ से कॉपी कर सकते हो। ओके, और ये ध्यान में रखिएगा कि जो भी आपका वेरिएबल है आप उससे रिलेवेंट जो चीज़ें आप में की रिसर्च के रेलिवेंट है वही चीज़ें लो, कुछ बाहर का मत लो। ओके, तो आप इसमें इंट्रोडक्शन में कुछ भी ज़्यादा नहीं करना है, बस आप गूगल करो अपने टॉपिक्स को और उस वेरिएबल से रिलेटेड, जैसे सेल्फ कॉन्सेप्ट है तो सेल्फ कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं आप वो कॉपी कर सकते हो। ओके, डेफिनेशंस हैं कुछ ऑथर्स की तो आप वो भी डाल सकते हो। और एक चीज़ और है कि आप अगर पिक्चर्स लगाना चाहो या डायग्राम है कोई तो आप वो भी लगा सकते हो, कोई कोट की पिक्चर है तो आप वो भी लगा सकते हो, डजेंट मैटर। और इंट्रोडक्शन synopsis के टाइम पे टेन से लेके थर्टीन फोर्टीन इससे ज़्यादा एक्सीड मत करो और टेन से कम मत रखो। ओके, तो ये आपका इस तरह से synopsis का इंट्रोडक्शन तैयार हो जाता है।
और हाँ, copy link in M S Word, ये इम्पॉर्टेंट। आप कहीं से कुछ भी कॉपी कर रहे हो, ठीक है, उसका लिंक आप ज़रूर कॉपी करो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपकी बहुत हेल्प करेगा। वो कैसे करेगा आई विल टेल जब उसकी जब उसका नंबर आएगा बताने का। बट अभी आप जो जो जहाँ से भी कॉपी कर रहे हो उसको आप एक सेपरेट एम एस वर्ड खोलो, चाहे मोबाइल में कर रहे हो चाहे पीसी पे, तो आप उसको उधर कॉपी करते चले जाओ, ठीक है, और सेव कर लो। आप ऐसे सेक्शन भी बना सकते हो कि जैसे आपने वेबसाइट लिया, अब इंट्रोडक्शन में तो आप वेबसाइट्स लोगे तो आप हेडिंग डाल दो कि ये वेबसाइट के लिंक्स हैं, तो आपको समझ में भी आएगा। ओके, अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है स्टेप सेवन कि हमें लिटरेचर रिव्यू करना है। That is the most complex part. बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है कि लिटरेचर रिव्यू क्या कैसे करना होता है, but I will tell you in very detail. तो लिटरेचर रिव्यू करने से जब आप स्टार्ट करोगे, मैंने वीडियो वन में आपने बताया था मैंने कि आपको स्टेटमेंट बना लेना है अपने टॉपिक का। ओके, अब आपको क्या करना है, गूगल पे जाओ और टाइप करो रिसर्चेज ऑन, और जो भी आपका स्टेटमेंट है वो टाइप कर दो कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद देखो क्या क्या रिजल्ट आते हैं and go into that websites जो भी खुल के आता है उसको देखो कि आपके कुछ हो सकता है बहुत सारी चीज़ें अनरेलेवेंट आती हैं, उनकी ज़रूरत नहीं होती है, कुछ कुछ और ही खुल आता है, तो वो सब छोड़ दो। जो आपके मतलब का है, एक हो सकता है कोई पूरे पेज में कोई एक ही चीज़ आपके मतलब की हो, आप उसको देखो, ठीक है। उसी तरह आप और भी कर सकते हो, आप one variable at a time लेके चलो। जैसे रिसर्चेज ऑन, जैसे मैंने पिछले एग्जाम्पल में लिया था वीडियो में कि researches on self concept of high school students, आप ये डालो गूगल पे, ठीक है, देखो क्या निकल के आता है। उसी तरह एकेडमिक एंजाइटी का था researches on academic anxiety of high school students, ठीक है। इस तरह करो, आप इसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, रेलिवेंट चीज़ें भी आप देख सकते हो। अब ये हो गया आपको कि क्या सर्च करना है। उसके बाद ये आप इस तरह डाल सकते हो latest studies, latest researches on, ठीक है, ये इस तरह से आपको डालना है, ठीक है। अब क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप आपका ये है कि काफ़ी सारी वेबसाइट्स आपकी खुल के आएंगी जो आपके मतलब की हैं, आपने उस पर गए, वहाँ पे थीसिस मिलेंगी आपको, ठीक है। आपको थीसिस ही उठानी है क्योंकि लिटरेचर रिव्यू का मतलब क्या होता है कि जो रिसर्चेज हो चुकी है हमें वही देखनी है। तो अब आप क्या करो कि आपके अच्छा कुछ हो सकती है लिटरेचर ऐसी हो जिनमें आपके दोनों वेरिएबल्स ना आते हों, कोई एक वेरिएबल आ रहा हो और कोई दूसरा वेरिएबल कुछ और हो, तो आप वो भी आपके मतलब का है, वो थीसिस भी आपके मतलब की है, आप उसमें जाओ और आ, उसका उस थीसिस में आप देखोगे कि एब्स्ट्रैक्ट लिखा रहता है सबसे पहले, तो आप वो एब्स्ट्रैक्ट को कॉपी कर लो, ठीक है। और ये चीज़ मैं आपको बता दूं कि लिटरेचर रिव्यू का ये तरीका बिल्कुल भी नहीं होता जो मैं आपको बता रही हूँ, ऐसे लिटरेचर रिव्यू नहीं किया जाता है। बट बिकॉज हमारा जो इग्नू का सिस्टम ऐसा है कि हमारे पास गाइडेंस नहीं होती, हमें कुछ ज़्यादा पता नहीं होता है, हमारे गाइड भी इतने गाइडेंस नहीं देते हैं जितनी उन्हें देनी चाहिए, तो इस वजह से मैं आपको ऐसा तरीका बता रही हूँ जिससे आपकी जो synopsis है, डिसर्टेशन है, ये पूरा कंप्लीट हो जाए और आपका एम ए कंप्लीट हो जाए, इसकी वजह से आपका एम ए रुका ना रहे, तो इसलिए ये ज़रूरी है। अदरवाइज़ लिटरेचर रिव्यू पूरी थीसिस पढ़ी जाती है। जो सही तरीका ये है कि आपकी पूरी थीसिस आप पढ़िए और आपको जो भी रेलेवेंट है, मतलब पूरी थीसिस को आप अपने लैंग्वेज में समराइज़ करो, ठीक है। तो ये होता है असल लिटरेचर रिव्यू। फिर आप उसको अपनी थीसिस में लिखोगे, बट यहाँ पे मैं आपको वो चीज़ नहीं बताऊँगी, ठीक है, वो चीज़ आप रहने दो। अब आपने क्या किया कि एब्स्ट्रैक्ट कॉपी कर लिया उसका, उसको आप कॉपी करके अपने एक पेज में, एम एस वर्ड के पेज में पेस्ट कर लो, ओके। उसके बाद आप उसी रिसर्च पे जिस थीसिस का आपने एब्स्ट्रैक्ट कॉपी किया, आप स्क्रॉल करो और जहाँ पे उन्होंने उस रिसर्च लिटरेचर रिव्यू का पार्ट लिखा हो, ठीक है, लिटरेचर रिव्यू जहाँ पे उन्होंने लिखा हो, अब आप उनके लिटरेचर रिव्यू को देखो कि क्या क्या उन्होंने लिखा है, कौन कौन सी रिसर्चेज हैं उसमें। तो जो आपके मतलब की हैं, यानी कि जो रिसर्च उन्होंने, जो लिटरेचर में आपके वेरिएबल्स आ रहे हों, उस पार्ट को कॉपी कर लो, ठीक है। अब लिटरेचर रिव्यू पैराग्राफ्स में होते हैं, रिमेंबर कि थोड़ा सा पैराग्राफ इस लिटरेचर का, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ठीक है। तो अब आप अपना पैराग्राफ ढूंढो कि कौन से पैराग्राफ में आपके दोनों वेरिएबल्स या कोई एक वेरिएबल आ रहा है, ठीक है। तो अब आप उसी थीसिस में से आपको पाँच छः लिटरेचर वहाँ से ही मिल जाएगा। एक आपने एब्स्ट्रैक्ट कॉपी कर लिया और दो तीन चार आपको उनके लिटरेचर रिव्यू से खुद ही मिल जाएंगे, ओके। तो इसी तरीके से आपको एटलीस्ट पाँच से लेके आठ थीसिस तक, फाइव टू एट थीसिस आप इसको इस तरह से करो कि पहले तो आप उनका एब्स्ट्रैक्ट आप तभी कॉपी करना जब आपके दोनों वेरिएबल्स मिल रहे हो, एक वेरिएबल वाले का मत करना, दैट डजेंट लुक गुड, ठीक है। तो एब्स्ट्रैक्ट में क्या होता है कि पूरी जो रिसर्च की समरी होती है, सब कुछ लिख देते हैं वो उसमें, ठीक है। तो आपको भी यही करना है कि अगर आपके दोनों वेरिएबल्स मैच हो रहे हैं तो आप उसको कॉपी कर लो, फिर उसके बाद आप उसके थीसिस के अंदर जाओ और फिर उस थीसिस का लिटरेचर रिव्यू देखो, और जो आपकी अगर एक भी वेरिएबल वहाँ पे मैच हो रहा है तो आप वो चीज़ उठा सकते हो, दोनों हो रहे हैं वो भी उठा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप एटलीस्ट चार से लेके छः पेजेस आपके जो एम एस वर्ड के हैं वो आप इस तरह से कंप्लीट कर लो। और इसमें भी मैं यही बोलूँगी कि आप लिंक सबके कॉपी करो, चाहे आप जिस भी थीसिस के, जिस भी जर्नल से, कहीं से भी कोई आर्टिकल है, तो आप जहाँ से भी आप अपना वो कॉपी कर रहे हो वो सारी चीज़ आप एक एम एस वर्ड का अलग से पेज बनाओ और उसमें वेबसाइट का ये लिंक है, ठीक है, और जर्नल का ये लिंक है, थीसिस का ये लिंक, हेडिंग डाल डाल के और नीचे लिंक्स कॉपी करते जाओ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, I will tell you later. और दूसरी चीज़ एक और कि ऑथर का नेम और ऑथर जिस ईयर में वो थीसिस पब्लिश हुई है उसे भी कॉपी करना बहुत ज़रूरी है। अब जैसे एब्स्ट्रैक्ट में तो ये चीज़ लिखी नहीं रहेगी ना, तो आप वो रिसर्च पूरी किसने करी है ऊपर आपका नाम वाम सब दिया होगा, ठीक है, आप वहाँ पे उसका नाम भी कॉपी करो, वो किस ईयर की रिसर्च है वो भी कॉपी करना बहुत ज़रूरी है, वो कॉपी करो, ठीक है, और एब्स्ट्रैक्ट कॉपी करो। नीचे लिटरेचर रिव्यू में आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लिटरेचर रिव्यू में उनका भी ऐसे ही है, तो उन्होंने ऑलरेडी बताया होगा कि हाँ इनकी रिसर्च है ये है, तो वहाँ पे आपको फिर उस उसका नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। जिस रिसर्च से आप एब्स्ट्रैक्ट कॉपी करोगे वहाँ पे आपको ऑथर, जिस रिसर्च का ऑथर है, एब्स्ट्रैक्ट है, उसका ऑथर और उसका ईयर कॉपी करने की ज़रूरत है, बाकी नीचे की इतनी ज़रूरत नहीं है। ये कुछ वेबसाइट्स मैंने दी हुई हैं, Shodhganga, Google Scholar, Science Direct, ResearchGate, आप इन पर डायरेक्ट जाकर भी अपना टॉपिक डाल सकते हो, ठीक है।
तो आपको क्या मिलेगा कि जो भी अगर आपका एक वेरिएबल भी मैच कर रहा है तो उससे रिलेटेड सारी थीसिस आपके सामने आ जाएगी। तो आप वहाँ से भी जाके उनका लिटरेचर रिव्यू पढ़ के तो आप वहाँ से भी कॉपी कर सकते हो। इस तरह से आप एटलीस्ट अपने synopsis के चार से छः जो पेजेस हैं वो आपके तैयार हो जाएंगे। ओके, सो ये इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। लिटरेचर रिव्यू आपको क्लियर हो गया होगा आई होप। अगर कोई प्रॉब्लम है तो you can surely ask me. अब इसके आगे भी कि कुछ स्टेप्स बचे हुए हैं वो I will tell in the next video. Thanks for watching.